दोस्तों अभी जियो ने अपना लेटेस्ट कीवेट फोन जियो गिरीन लाँच किया था, जो कि जियो 5G को सपोर्ट करता है। अब इसके बाद जियो अपना एक सांदार टचपैड वाला फोन इंडिया में लाँच करने वाला है। जियो के द्वारा बताया गया कि यॉपोन जियो 5G को सपोर्ट करने वाला है और साती इसमें जियो की सारी एप्स जियो सीनमा, जियो म्यूजिक, जियो गेम का सपोर्ट भी दिया जाएगा जियो इस phone को इस साल के अंद तक launch करने वाला है और इस phone को totally affordable बनाया जाएगा जिससे कि हर कोई 5G service का आनंद उठा पाए एक news के मुताबिक जियो 5G का launch भारत में दिपावली के आसपास हो सकता है और इस phone का सबसे बड़ा highlight इसका price है बताया जा रहा है कि यह phone 10,000 से कम price range में available होगा अभी तक phone के बारे में जो leak मिले हैं उसके मुताब यह phone 6.5 इंच की IPS LCD डिस्पेले के साथ आएगा जो कि 4GB RAM और 32GB storage को support करेगा बताया जा रहा है कि यह phone स्टाफ ड्रेगन 480 चिप सेट पे work करेगा इस्टोरेज को बढ़ाने के लिए इस phone में micro SD card का support दिया जाएगा यह phone 18W के fast charging के साथ आएगा जो कि 5000 mAh की battery को support करेगा जो के द्वारा बताया गया कि इसमें 5G के 4 बेंट अभेलेबल होंगे यह phone dual SIM slot के साथ भी आएगा जहां जियों ने अपनी 5G service की testing शुरू कर दी है वही साथ साथ एक ऐसा phone भी लाने वाला है जो कि सबसे कम price range में 5G provide करेगा लेकिन यह phone कितना successful हो पाएगा यह तो वक्त ही बताएगा तो ऐसे ही सबसे पहले phone की unboxing, review और tech news की वीडियो को देखने के लिए चैनल को like, share, subscribe जरूर करें